Hello friends, welcome back to the channel kitchen partners TM. आज हम फिर दोबारा से आ गए हैं एक नई रेसिपी लेके, स्वीट डिश जो है शक्कर मेवा खीर, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। सबसे पहले मैंने दो किलो दूध लिया है एक पतीली में, एक बर्तन में। दो किलो दूध में से एक गिलास अलग से निकाल लिया, इसको हम बाद में यूज़ करेंगे, देखेंगे किस चीज़ के लिए यूज़ करेंगे ये। दूध को बहुत अच्छे से गर्म कर लिया है मैंने। ये देखिए, एक गिलास जो अलग किया है मैंने, साइड में रख दिया है। दूध को गर्म करने के बाद इसमें हम एक कटोरी चावल की डालेंगे धोकर। ये देखिए, चावल की डाल दी है एक कटोरी मैंने, छोटी वाली कटोरी डालनी है। उसको अच्छे से हिला देंगे, उसको अच्छे से गर्म होने देंगे, धीमी आंच पे, स्लो फ्लेम पे हम पकाएंगे इसको। सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिए और उसके साथ साथ बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि कोई भी मैं वीडियो डालूं सबसे पहले आपको पता चले। यहाँ पे मैंने मोटी इलायची डाल दी है, वो काली वाली इलायची होती है ना, वो वाली मैं इलायची डाली है, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। यहाँ पे ग्रीन वाली दो इलायची डाली हैं, उसके साथ साथ दो लौंग डाले हैं। इन सब का फ्लेवर खीर में बहुत ही अच्छा आता है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। आप एक बार ट्राई कीजिएगा। आप मुझे कमेंट्स में बताइएगा कौन-कौन खीर इस तरीके से बनाता है। देखिए, खीर को स्लो फ्लेम में हमने पकाया है धीरे धीरे से, और थोड़े थोड़े चावल पक गए हैं। देखिए, इसको हिलाते रहेंगे हम खीर को ताकि जले ना, वो पतीली में साइड में लग जाता है ना, गर्म होते होते लगे ना चावल। हिलाते रहेंगे हम, बहुत अच्छे से पका रहे हैं। और इस ये खीर जो है हमारी बहुत हेल्दी है। इसमें हम ड्राई फ्रूट्स डालेंगे, ड्राई फ्रूट जिसको हम पंजाबी में मेवा भी बोलते हैं। शक्कर मेवा खीर है हमारी, उसको हिलाते रहेंगे हम, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होगा। ड्राई फ्रूट आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, जितना आपको पसंद है, ज़्यादा पसंद है ज़्यादा डाल सकते हैं, कम पसंद है तो कम भी डाल सकते हैं आप। देखिए, दूध कम हो चुका है और हमारे चावल पक चुके हैं और खीर को हिलाते रहेंगे ताकि खीर हमारी जले ना। देखिए बबल्स आ रहे हैं ना, ये देखिए इस तरीके से। ये देखिए चावल दूध सूख चुका है अभी और चावल दूध में ही पका दिए हैं हमने। उसमें जो एक गिलास साइड में दूध रखा था वो दोबारा से डाल दिया है। ये देखिए इसकी थिकनेस भी ठीक हो गई है, ज़्यादा थिकी भी नहीं है हमारी खीर।
खीर बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनने वाली है। इसमें हमने अभी डाल दी है शक्कर, चीनी नहीं डालेंगे, ये शक्कर डाल दी है हमने। शक्कर से ना कलर बहुत अच्छा आएगा, जो देखने में अच्छा लगेगा और खाने में भी बहुत टेस्टी लगेगा। शक्कर आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप ज़्यादा डाल सकते हैं, कम पसंद है तो कम डाल सकते हैं। यहाँ पे हमारी खीर पक चुकी है, बहुत अच्छे से प्रिपेयर हो चुकी है। तो हम एक बॉल में खीर को डालेंगे अभी। देखिए कितनी अच्छा कलर है, कितनी अच्छी लग रही है खीर हमारी, है ना, बहुत ही ज़्यादा अच्छा है कलर। चलिए अब हम इसको बाल में डाल देते हैं। वाओ, इसको अगर हम गर्मियों में खाएंगे ना तो आइसक्रीम से भी ज़्यादा टेस्टी ये वाली खीर लगेगी। फ्रिज में रख के ठंडी करके खाएंगे तो आप कभी खा के देखिएगा, ठंडी ठंडी आप आइसक्रीम को भी साइड में रख देंगे, खाएंगे नहीं आइसक्रीम, याद रखेंगे खीर को। इसमें हमने ड्राई फ्रूट डाल दिया है। आप ड्राई फ्रूट काजू बादाम के साथ साथ किशमिश भी डाल सकते हैं। ड्राई फ्रूट को पंजाबी में मेवा बोलते हैं। शक्कर मेवा खीर हमारी तैयार हो चुकी है और इसको खाने के लिए तैयार हो जाइए और टेस्ट करके बताइएगा कमेंट्स में कि आपको ये खीर कैसी लगी। जिस इसको अच्छी लगी वो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। And thanks for watching, bye bye.